इंडिया में पहला कमर्शियल प्लेन फ्लाई किया था उन्नीस सौ ग्यारह में और लगभग आज सौ साल बाद इंडिया वर्ल्ड की चौथी सबसे बड़ी aviation industry है। दो हज़ार सोलह में लगभग डेढ़ करोड़ इंडियंस ने अलग अलग एयरप्लेन से सफ़र किया था और ये नंबर हर साल बढ़ता ही चला जा रहा है, क्योंकि अब फ्लाइंग एक लग्जरी नहीं बल्कि ज़रूरत है। इंडियन एयरपोर्ट्स और aviation industry में आने वाले कुछ सालों में पाँच पॉइंट आठ लाख करोड़ की इन्वेस्टमेंट होने वाली है। इसमें प्राइवेट प्लेयर्स और फॉरेन कंपनीज की बहुत बड़ी भूमिका होगी। इससे एक बात स्पष्ट है कि आने वाले सालों में बड़े पैमाने पे बहुत ज़्यादा नौकरियां इस फील्ड में उभर के सामने आने वाली हैं। इस फील्ड से रिलेटेड हर जॉब वेल पेइंग और ब्राइट फ्यूचर वाली है। लेकिन हम यहाँ बात करेंगे cabin crew as a career की। ये कोर्स बॉयज एंड गर्ल्स दोनों के लिए सूटेबल है। इस कोर्स में आपको crew member coordination, customer service, airline industry norms, aircraft safety protocol के बारे में सिखाया जाता है। Cabin Crew की जॉब एयरलाइंस की रेपुटेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Cabin Crew फ्लाइट के समय पैसेंजर्स की सेफ्टी और आराम का पूरा ख्याल रखते हैं। इस कोर्स में आपको हर वो चीज़ सिखाई जाती है जिससे आप एक बेहतर Cabin Crew मेंबर बन सकें, जैसे language training, personality development skill, in flight service, safety and security. Eligibility, H S C यानी ट्वेल्थ पास करने के बाद आप इस कोर्स में एडमिशन के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। जैसे ही आपका ये कोर्स कंप्लीट होता है, आपकी स्टार्ट सैलरी बीस से तीस हज़ार के बीच में होती है। इस कोर्स से रिलेटेड कुछ खास बातें, अच्छी salary, luxurious job, celebrity, sports person और बिजनेस टाइकून से मिलने का मौका, देश विदेश और अलग अलग जगह घूमने का मौका। तो अगर आप इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं और इस फील्ड से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो award winning C E D P skill institute की वेबसाइट विजिट करें और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन वहां से हासिल कर सकते हैं।